दोस्तों, बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनका चाय के कप के बिना दिन की शुरुआत ही नहीं होती। सच कहूँ तो मैं भी उन लोगों में से एक हूँ। लेकिन क्या आप लोग जानते हैं कि आखिर चाय की खोज कैसे हुई थी? सच कहूँ तो जितनी लाजवाब चाय होती है, उतना ही लाजवाब चाय का इतिहास रहा है। हमारे देश में चाय के बहुत दीवाने हैं और इसी को देखकर कुछ लोगों को लगता है कि चाय की शुरुआत हिंदुस्तान से हुई होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। कुछ इतिहास की किताबों के पन्ने पलटे तो पता चलेगा कि चाय की शुरुआत चीन से हुई थी। ऐसा माना जाता है कि आज से करीब 2700 ईसा पूर्व चीनी शासक शेन नुंग बगीचे में बैठे गर्म पानी पी रहे थे। शेन नुंग दवाइयों के आविष्कारक भी थे और उन्होंने बहुत सी दवाइयों की खोज भी की थी। शेन नुंग को हमेशा पानी को उबालकर पीने की आदत थी। एक बार शेन नुंग अपने नौकर के साथ एक पेड़ के नीचे बैठे हुए थे। उनका नौकर पानी गर्म कर रहा था। अचानक कुछ पेड़ के पत्ते उस गर्म पानी में गिर गए और उबलते हुए पानी का रंग बदलना शुरू हो गया। उसका स्वाद उन्हें बहुत पसंद आया और वो बहुत खुश हुए क्योंकि शेन नुंग पहले से ही चीनी दवाइयों के लिए बहुत सारे पेड़ पौधों पर सर्च कर चुके थे और उस दौरान कुछ दवाइयाँ बना रहे थे। कुछ जहरीले पौधों पर भी रिसर्च कर गए थे। अब इन्हीं जहरीले पौधों की काट करने के लिए उन्होंने चाय को चुना। वह पेय पदार्थ वह जो धोखे से पी गए थे, जिसमें पत्तियां गिर गई थी और उसका रंग बदल गया था, वही चाय कहलाया। और शेन नुंग ने यह भी कहा कि बहुत सारी जहरीली जड़ी बूटियों के लिए यह दवाई का काम करेगी। उस दौरान शेन नुंग ने चाय का नाम चा आ रखा। यह चीनी अक्षर है जिसका मतलब है परखना या फिर खोजना। एक और कथा कुछ ऐसी है जिसके अनुसार छठवीं शताब्दी में हुनान प्रांत में भारतीय बौद्ध भिक्षु बौद्ध धर्म बिना सोए ध्यान साधना किया करते थे और वह जारी रखने के लिए खास पौधे की पत्तियां चबाते थे। बाद में यही पौधा चाय के पौधे के रूप में पहचाना गया। आज भी जब हम चाय पीते हैं तो हमारी सुस्ती तुरंत दूर हो जाती है। भारत में कैसे हुआ चाय का आगमन? 1824 में वर्मा, जो अब म्यांमार कहलाता है, और आसाम की सीमांत पहाड़ियों पर चाय के पौधे उगाए गए। ईस्ट इंडिया कंपनी के पैर उस वक्त भारत में जमने लगे थे। उन्होंने चाय उत्पादन की शुरुआत 1836 में भारत के आसाम के क्षेत्र चौका क्षेत्र में पहला इंग्लिश टी फार्म लगाकर की और फिर अठारह में श्रीलंका में भी उत्पादन शुरू किया। पहले तो खेती के लिए बीज चाइना से आते थे, लेकिन बाद में आसाम के ही चाय के बीज का उपयोग होने लगा। आसाम का मौसम चाय को रास आने लगा। भारत में चाय का उत्पादन मूल रूप से ब्रिटेन के बाजारों में चाय की मांग को पूरा करने के लिए किया गया था। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक भारत में चाय की खपत ना के बराबर थी, लेकिन आज भारत के हर चौराहे नुक्कड़ पर आपको कुछ मिले ना मिले, लेकिन चाय जरूर मिल जाएगी।
आज चाय की खेती अपनी मातृभूमि के बाहर करीब बावन देशों में फल फूल रही है। वर्ष 2003 तक पूरे विश्व में चाय का उत्पादन 3.15 मिलियन वाले 10 प्रमुख उत्पादन देशों में भारत का नाम लिया जाता था और उसके बाद चीन का नाम लिया जाता था। अब चीन ने एक बार फिर से चाय उत्पादन के मामले में भारत से बाजी मार ली है। अन्य प्रमुख उत्पादक देशों में श्रीलंका और कीनिया की एक महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। अब सवाल यह है कि चाय इतनी मशहूर क्यों हो गई और भारत समेत इतने सारे देश चाय के दीवाने क्यों है? चाय औषधीय गुणों के कारण ही नहीं, बल्कि रोज़मर्रा के आनंद और ताजगी के लिए भी एक ज़रूरत सी बन गई है। चाय मूल रूप से कड़वी, गर्म, तासीर वाली और ऊर्जा देने वाली होती है। कफ पित्त का शमन करती है और देश के जाने माने आयुर्वेद आचार्य श्री बालकृष्ण का कहना है कि आयुर्वेद में चाय का प्रयोग औषधि के रूप में भी किया जाता था। चाय पीने से नुकसान भी होता है। यह एक ऐसा पेय पदार्थ है जिसमें कैफीन होता है, जो शरीर को स्फूर्ति प्रदान करने में सहायता करता है। इसलिए अक्सर थक जाने पर चाय पीने से हमें स्फूर्ति का एहसास होता है, लेकिन हद से ज़्यादा चाय की लत लग जाए तो शरीर को नुकसान पहुंचा सकती है। चाय के मज़ेदार फैक्ट्स। नंबर एक, चीन के बाद चाय की सबसे ज़्यादा खेती भारत में होती है। नंबर दो, अमेरिका में पचासी प्रतिशत चाय आइस टी के रूप में पी जाती है। नंबर तीन, पानी के बाद दुनिया में सबसे ज़्यादा चाय पी जाती है। नंबर चार, विश्व में जितनी चाय पी जाती है उसमें पचहत्तर प्रतिशत ब्लैक टी है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।